हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, डेली सुबह सात बजे आप हमारी ट्रिपल सी रिवीजन क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं और इसके साथ साथ शाम को आठ बजे हमारी ट्रिपल सी प्रैक्टिस क्लास होती है, जिनका भी एग्जाम जुलाई या फिर इसके बाद होने वाला है। आप सभी इन दोनों क्लासेस को ज्वाइन करते हैं और सिलेबस कंप्लीट करने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus complete course नाम की प्लेलिस्ट है, जहां से आप सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। तो तैयार हो जाइए, देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। और जिन लोगों ने अभी तक GyanXp mobile app download नहीं किया, आप सभी डाउनलोड कर लीजिए। जल्दी यहाँ पे जुलाई 2021 के लिए एक मेगा टेस्ट स्टार्ट होने वाला है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट होगा। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, MICR माइकर कोड में कितनी संख्याएं होती हैं? MICR means MICR, MICR का फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। तो बताइए इसमें कितनी संख्याएं होती हैं और इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है? जो चेक बुक आती है उसमें चेक में नीचे की आप पट्टी देखेंगे, वहां पे एक माइकर कोड प्रिंटेड रहता है जिसमें टोटल नाइन डिजिट्स होती हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नाइन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप सभी इन क्वेश्चंस के राइट आंसर्स कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिए। तो अगला क्वेश्चन है, एसिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी में कितनी कुंजियों का उपयोग होता है? एसिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी में कितनी कुंजियों का उपयोग होता है? तो एसिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी में दो अलग अलग तरह की कीज इस्तेमाल की जाती हैं, पब्लिक और private. Option B right answer हो जाएगा टू। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में सेम टू सेम इसी तरह से पूछा गया है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, दस्तावेज पाठ के पीछे धुंधला दिखाई देता है। डॉक्यूमेंट टेक्स्ट के नीचे क्या धुंधला दिखाई देता है? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वाटरमार्क। जैसे आप यहाँ पे अभी देख पा रहे होंगे, इस डॉक्यूमेंट में पीछे एक धुंधला सा gyanXp का लोगो दिख रहा है, ये क्या एक प्रकार का वाटरमार्क है। अगला क्वेश्चन है, क्लाउड कंप्यूटिंग में क्लाउड क्या है? क्लाउड कंप्यूटिंग में क्लाउड क्या है? डेटाबेस, भंडारण मींस स्टोरेज, या फिर इंटरनेट, या फिर सर्वर। तो क्लाउड कंप्यूटिंग में क्लाउड को बोलते हैं internet. Option C right answer है इंटरनेट। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो अगला क्वेश्चन है, मार्केट प्लेस फेसबुक द्वारा प्रदान की जाने वाली किस प्रकार की सेवा है? C to C, C to B, B to C या फिर बी टू बी। तो अगर आप फेसबुक का इस्तेमाल करते होंगे तो आपने देखा होगा एक टैब दिया रहता है मार्केट प्लेस, जहां पे डायरेक्ट कस्टमर्स अपने प्रोडक्ट्स को सेल करते हैं। यहाँ पे नए और पुराने दोनों तरह के प्रोडक्ट्स हो सकते हैं। जैसे आप OLX का इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह से फेसबुक की तरफ से एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है मार्केट प्लेस। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, C to C means consumer to consumer based ये प्लेटफॉर्म काम करता है, मींस डायरेक्ट कस्टमर अपना प्रोडक्ट किसी दूसरे कस्टमर को सेल कर सकता है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है।
निम्न में क्या बैंकिंग सेवाओं से संबंधित नहीं है? निम्न में क्या बैंकिंग सेवाओं से संबंधित नहीं है? नेफ्ट, ईसीएस, डिमांड ड्राफ्ट या फिर आईएमपीएस। इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। याद रखिए ऑप्शन बी राइट आंसर है, ईसीएस। इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस होती है वो बैंकिंग से संबंधित नहीं है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में क्या हार्ड कॉपी तैयार करता है? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, आई होप आप सभी को पता होगा। और आप सभी इन क्वेश्चंस के राइट आंसर्स क्या हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिए। लास्ट में टोटल कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं कमेंट्स में जरूर बताइएगा। निम्न में क्या हार्ड कॉपी तैयार करता है? राइट आंसर हो जाएगा option C printer. Printer hard copy तैयार करता है। डेजी व्हील किस प्रकार का प्रिंटर है? डेजी व्हील किस प्रकार का प्रिंटर है? तो प्रिंटर मुख्यतः दो तरह के होते हैं, इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट। तो डेजी व्हील एक इंपैक्ट प्रिंटर है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा इंपैक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ईमेल द्वारा फाइलें भेजने को क्या कहते हैं? ईमेल के माध्यम से अगर आप कोई फाइल भेजते हैं तो उसको क्या कहते हैं, किस नाम से जानते हैं? अपलोड, डाउनलोड, अग्रेसित या फिर अटैच। तो ईमेल के माध्यम से किसी फाइल को भेजना क्या होता है? अटैचमेंट। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा अटैच। ये सभी क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि पहले ट्रिपल सी एग्जाम में सेम टू सेम इसी तरह से पूछे जा चुके हैं। इनमें से बहुत से ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कई कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, तो आप सभी प्रीवियस क्लासेस को फॉलो करते रहिए। तो अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क के किस मेन्यू में मर्ज सेल कमांड होता है? फॉर्मेट, स्टाइल, सीट या फिर एडिट। ये सभी लिब्रे ऑफिस कैल्क के मेन्यूज नेम है, आप याद कर लीजिए। इनमें से किसी के बारे में पूछा जा सकता है, जैसे एक क्वेश्चन आ सकता है, पूछा जा सकता है इनमें से कौन सा लिब्रे ऑफिस कैल्क का मेन्यू नहीं है। तो इस तरह के सभी टॉपिक्स आपको हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, जहां पे मैंने लिब्रे ऑफिस कैल्क, इंप्रेस, राइटर इन सभी को काफी डिटेल में डिस्कस किया है। अलग से मैंने एक प्लेलिस्ट बना दी जिसमें आपको Libre Office Writer, Calc, Impress इन सभी के डिटेल वीडियोस मिल जाएंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, फॉर्मेट मेन्यू के अंदर मर्ज सेल का ऑप्शन रहता है, जहां से आप सेल को मर्ज कर सकते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन आईएसपी सुविधा प्रदान करता है? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए आईएसपी क्या होता है। आईएसपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जो आपको इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड करता है। तो Reliance, Wipro, TCS, Microsoft, right answer होगा ऑप्शन ए रिलायंस। आप सभी जियो का नाम जानते होंगे जो कि इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड करता है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन जो कि काफी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है, निम्न में सीपी कमांड के बारे में मदद पाने के लिए किसका उपयोग करेंगे? तो लाइनक्स में एक सीपी कमांड इस्तेमाल होता है। अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं कि इसका सिंटैक्स क्या होता है, कैसे इस्तेमाल करते हैं, इस बारे में डिटेल्स चाहते हैं, तो आप एक इसके साथ में कमांड इस्तेमाल करते हैं मैन। तो अगर आपने लिखा मैन स्पेस सीपी, या फिर आप सीपी की जगह पे लाइनक्स का कोई भी कमांड जिसके बारे में आप डिटेल जानना चाहते हैं, उसका मेन्यू देख मैनुअल देखना चाहते हैं, तो उसके लिए आप सिंपल सा टाइप करेंगे मैन और उसके जस्ट बाद आप उस कमांड का नाम जिसके कमांड के बारे में आप डिटेल जानना चाहते हैं। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा मैन सीपी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में सीधे हार्डवेयर पर क्या स्थापित किया जाता है? निम्न में सीधे हार्डवेयर पर क्या स्थापित किया जाता है? ऑप्शन बी राइट आंसर है फर्मवेयर। आप सभी जल्दी जल्दी इन क्वेश्चंस के राइट आंसर कमेंट सेक्शन में भेजते रहिए। फर्मवेयर जैसे कि बायोस, इसको सीधे हार्डवेयर पे स्थापित किया जाता है और बायोस कहां पे होता है? रोम के अंदर स्टोर किया जाता है, रीड ओनली मेमोरी। अगला क्वेश्चन है, इंप्रेस में एलिमेंट्स जैसे टेक्स्ट इमेज को व्यवस्थित करने के लिए प्रयोग करते हैं, किसका इस्तेमाल किया जाता है? इंप्रेस में एलिमेंट्स जैसे टेक्स्ट इमेज को व्यवस्थित करने के लिए प्रयोग करते हैं, डिजाइन, स्कीम, प्रेजेंटेशन, लेआउट। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, लेआउट का इस्तेमाल करते हैं। लिब्रे ऑफिस में फॉन्ट आकार को कम करने के लिए हम किस मेन्यू का उपयोग करते हैं? अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में फॉन्ट साइज कम करना चाहते हैं तो आप किस मेन्यू का इस्तेमाल करेंगे? एडिट, फॉर्मेट, टूल्स या फिर स्टाइल्स। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, राइट आंसर होगा option B, format menu. Format menu का इस्तेमाल करके आप फॉन्ट आकार को कम कर सकते हैं या फिर आप बढ़ा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में टेम्पलेट्स का प्रबंधन करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो लिब्रे ऑफिस राइटर में टेम्पलेट मैनेजमेंट की कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल की जाती है? Control plus shift plus N का इस्तेमाल करते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर में टेम्पलेट्स को मैनेज करने के लिए। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, control plus shift plus N. अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में एंटीवायरस नहीं है। निम्न में एंटीवायरस नहीं है, एवीजी, बिट डिफेंडर, बीएलसी, नॉर्टन।
और जो लोग आज हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं उन सभी की जानकारी के लिए मैं बता दूं, आप डेली सुबह सात बजे हमारी इस ऑनलाइन क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं और इसके साथ साथ शाम को आठ बजे हमारी ट्रिपल सी प्रैक्टिस क्लास होती है। आप सभी इन दोनों क्लासेस को ज्वाइन करते रहिए और इसके साथ साथ आप प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस जितने भी हमारे चैनल पे अपलोडेड हैं आप उनको भी फॉलो करते रहिए, सभी में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बीएलसी, जो कि एक मीडिया प्लेयर है, न कि एंटीवायरस, जबकि एवीजी, बिट डिफेंडर और नॉर्टन ये सभी क्या है, एंटीवायरस के एग्जांपल्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंप्रेस के लिए डिफॉल्ट एक्सटेंशन क्या है? अगर किसी फाइल को हम इंप्रेस में क्रिएट करते हैं तो उस फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है? राइट आंसर है option B ODP, open document presentation. इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में एक आध बार पूछा जा चुका है। ओडीपी का पूर्ण रूप क्या है? इस तरह से एक क्वेश्चन पहले भी ट्रिपल सी एग्जाम में आया है। तो ओडीपी का फुल फॉर्म होता है ओपन डॉक्यूमेंट प्रेजेंटेशन। अगला क्वेश्चन है, आईएफएससी कोड में कितने वर्ण या कैरेक्टर होते हैं? तो अगर आप किसी भी बैंक का आईएफएससी कोड देखते हैं तो उसकी शुरुआत होती है कैरेक्टर से और इसमें स्टार्टिंग में फोर कैरेक्टर्स होते हैं, जैसे कि PUNB। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। और यहां से एक और क्वेश्चन बनता है, आईएफएससी कोड में कितनी संख्याएं होती हैं? तो टोटल ये 11 डिजिट का कोड होता है। अगला क्वेश्चन है, फेसबुक अकाउंट खोलने की न्यूनतम उम्र क्या है? फेसबुक अकाउंट खोलने की न्यूनतम उम्र क्या है? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा option B 13 year. Minimum 13 year होनी चाहिए अगर आप फेसबुक अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। निम्न में दुनिया का पहला मिनी कंप्यूटर था। निम्न में दुनिया का पहला मिनी कंप्यूटर था। अगर आपको राइट आंसर नहीं पता है तो आप कहीं पे नोट कर लीजिए। इस तरह के जो भी क्वेश्चंस जिनके राइट आंसर आपको नहीं पता है, जब भी आप हमारे साथ ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करते हैं एक पेपर और पेन साथ में रखें, इस तरह के सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर्स कहीं पे नोट करते रहें और रिवीजन टाइम पे ये क्वेश्चंस आपको काफी हेल्प करेंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी PDP-1, जो कि वर्ल्ड का सबसे पहला मिनी कंप्यूटर था। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। कौन सी मेमोरी बार बार रिफ्रेश होती है? कौन सी मेमोरी बार बार रिफ्रेश होती है? रोम, रैम, पी रोम या फिर ईपी रोम? तो रैम में किसका इस्तेमाल होता है? डायनेमिक रैम, जो कि बार बार रिफ्रेश होती रहती है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, रैम, जो कि बार बार रिफ्रेश होती है। तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, परम सुपर कंप्यूटर को कहां पर विकसित किया गया था?
तो भारत का सबसे पहला जो सुपर कंप्यूटर था उसका नाम था परम 8000, जिसको पुणे में डेवलप किया गया था। सी डैक की पुणे ब्रांच में परम 8000 नाम के सुपर कंप्यूटर को डेवलप किया गया था, जो कि इंडिया का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पुणे। कौन सा नया ब्राउजर विंडो 10 के साथ पेश किया गया है? तो अगर आप विंडो 10 ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल कर रहे होंगे तो आप सभी को पता होगा कौन सा नया ब्राउजर है जिसको विंडो 10 के साथ में लॉन्च किया गया। राइट आंसर है ऑप्शन डी एड्स नाम का एक ब्राउजर है जिसको विंडो 10 के साथ में लॉन्च किया गया है। और हाल ही में विंडो 11 को भी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की तरफ से लॉन्च कर दिया गया। तो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे लेटेस्ट माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम क्या है, तो आपको याद रखना है विंडोज 11। अगला क्वेश्चन है, माउस का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? माउस का एक पॉइंटिंग डिवाइस होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा option C Douglas C Engelbart. ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है तो आप नाम याद रखिएगा, डगलस सी एंगलबर्ट ने माउस का आविष्कार किया था। ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। आप सभी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आज की क्लास में कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए। और अगर आपने अभी तक GyanXp mobile app download नहीं किया है तो इसे डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे ट्रिपल सी और ओ लेवल के लिए पेड कोर्सेज भी अवेलेबल करा दिए गए हैं, तो आप यहाँ से किसी भी पेड कोर्स के बारे में अगर जानकारी चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, या फिर इसी सेम नंबर पे आप वॉइस कॉल करके यहाँ पे अवेलेबल पेड कोर्सेज के बारे में जानकारी ले सकते हैं। ओके, और ये कुछ ई बुक्स हैं जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। अगर आप इनमें से किसी भी ई बुक को लेना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से बाई कर सकते हैं। तो बस आज की इस क्लास में इतना ही। शाम की 8 बजे की क्लास ज्वाइन करना मत भूलिए। और अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे ट्रिपल सी एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ढेर सारे मॉक टेस्ट हमने अपलोड करके रखे हैं जो कि ट्रिपल सी न्यू सिलेबस पे बेस्ड हैं। और अगर आप लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टा पे फॉलो कीजिए। इंस्टा आईडी है gyanxp। यहाँ पे जो भी अपडेट्स होते हैं आपको मिलते रहेंगे, जैसे एग्जाम कब आने वाला है या एडमिट कार्ड कब हो रहा है या फिर आपका सर्टिफिकेट कब आ रहा है, रिजल्ट कब आ रहा है, इस तरह के सभी अपडेट्स आपको हमारे इंस्टा पोस्ट पे मिलते रहेंगे। तो आप हमें इंस्टा पे जरूर ज्वाइन कीजिए। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.